नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel Indian recipes with Seema में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, मेरा चैनल इस तरीके से दिखाई देगा। इसे सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर से सब्सक्राइब लिखा इसे टच करें, फिर बेल आइकन पर जाएं। बेल आइकन में जाने के बाद ऑल पर टच करें, तभी मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे आपको। आज मैं मटर पनीर की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसे रेस्टोरेंट स्टाइल में बिल्कुल डिलीशियस बनाना बताऊंगी, तो आप इस सीक्रेट रेसिपी के साथ मेरे इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए, क्योंकि वीडियो में कई छोटी-छोटी खास ऐसी बातें हैं जो रेसिपी को बिल्कुल अलग और डिलीशियस बनाती हैं। तो देर न करते हुए चलिए बनाना शुरू करते हैं। मटर पनीर की स्पेशल सब्जी बनाने के लिए 250 ग्राम फ्रेश पनीर लिया है। इस पनीर को मैंने घर पे बनाया है। यदि आपको इसका वीडियो भी चाहिए तो आई बटन पर क्लिक करें। 250 ग्राम फ्रेश मटर लिया है, हरा मटर है क्योंकि अभी ठंड का सीजन है तो हरा मटर बहुत ही आसानी से मिल जाता है। दो मीडियम साइज प्याज, चार टमाटर, स्वाद अनुसार हरी मिर्च, तीन लौंग, दो इलायची, अदरक का टुकड़ा, छः से सात लहसुन। कढ़ाई में दो टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल लें। ऑयल को स्लो मीडियम फ्लेम पे गर्म होने दें। ऑयल जब गर्म हो जाए तब इन सब्जियों को हमने काट लिया है। लहसुन को इसमें ऐड कर दिए, फिर प्याज ऐड कर दें। प्याज को ज़्यादा बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है, इन वेजिटेबल्स को बड़ा बड़ा काट सकते हैं आप इस तरीके से। अब इसमें हरी मिर्च स्वाद अनुसार ऐड कर दें। लौंग इलायची इसमें डाल दिया और अदरक को इसमें डाल दें और इसे दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पे फ्राई करें। प्याज दो से तीन मिनट में हल्की सॉफ्ट हो गई है। इसे रेड नहीं करना है, ना तो गोल्डन ब्राउन। अब इसमें टमाटर ऐड कर दें। टमाटर को भी बड़ा बड़ा काट कर इसमें ऐड करें इस तरीके से। बारीक करने की ज़रूरत नहीं है टमाटर को। और इसे मीडियम स्लो फ्लेम पे पकाएं। इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून नमक डाल दिया। नमक आप स्वाद अनुसार ऐड करें इसमें और इसे ढककर दो से तीन मिनट पकाएं। अब इसे खोलकर चेक करते हैं कि ये पका कि नहीं। इसे चलाकर देखा, टमाटर अच्छे से पक गए हैं। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और इसे थोड़ा सा ठंडा होने दें। ये हल्का ठंडा हो चुका है। अब इसे मिक्सर के जार में डालें और इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लें। इसे अच्छे से पीस लिया है। ये देखिए बिल्कुल फाइन पेस्ट तैयार है। कढ़ाई में दो टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल लें। ऑयल को स्लो मीडियम फ्लेम पे गर्म करें। ज़्यादा गर्म नहीं करना है ऑयल को, ध्यान रखें। इस समय आप गैस का फ्लेम स्लो पे ही रखें। ऑयल जब गर्म हो जाए तब इसमें वन टीस्पून जीरा ऐड करें। जीरा को हल्का चटकने दें। फिर इसमें आप लाल मिर्च पाउडर स्वाद अनुसार ऐड करें या कसूरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करें। इस समय मिर्च डालने से इस ग्रेवी में बहुत ही अच्छा कलर आएगा। ध्यान रखें आप हल्दी पाउडर या धनिया पाउडर का इस समय यूज़ ना करें। इसमें वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है मैंने। इसे मिक्स कर लें। यदि आपका तेल ज़्यादा गर्म होगा तो ये लाल मिर्च पाउडर पूरा जल जाएगा, इसलिए टेम्परेचर नॉर्मल रखें तेल का। अब इसमें ग्रेवी डाल दें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। लगभग एक से दो मिनट इस तरीके से चम्मच से चलाते हुए इसे पकाएं और इसमें दो टेबलस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। लगभग दो से तीन मिनट इसे ढककर पकाएं। अब इसे खोलकर चेक करते हैं कि ये पका कि नहीं। जब ये पक जाता है तो ऑयल छोड़ देता है इस तरीके से। ये देखिए ऑयल भी छोड़ दिया है और नीचे से कढ़ाई से ये मसाला अलग हो रहा है, यानी कि ये पककर तैयार है। अब इसमें आप इस टाइम हरा मटर डाल दें। फ्रोज़न मटर, हरा मटर कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। अभी ठंड का सीज़न है तो हरा मटर बिल्कुल फ्रेश आ रहा है, इसलिए मैंने हरे मटर का यूज़ किया है। इसमें आप इस टाइम डाल दें हरा मटर और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें आप आवश्यकता अनुसार पानी ऐड करें। यहाँ पर हरा मटर का यूज़ किया है, इसलिए थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालना पड़ेगा, क्योंकि मटर को पकने के लिए भी थोड़ा ये पानी में पकेगा, इसलिए आप थोड़ा पानी ज़्यादा ही क्वांटिटी में रखें। ध्यान रखें फ्रेंड्स, इसमें आप गर्म पानी ही डालें, ठंडा पानी ना डालें, नहीं तो ग्रेवी अलग हो जाएगी और पानी अलग दिखेगा। इसमें हाफ टी स्पून गरम मसाला ऐड करें और इसे ढककर पकाएं। लगभग पाँच से छः मिनट बाद इसे खोलकर देखें आप। ये देखिए ग्रेवी भी गाढ़ी हो गई है और मटर भी सॉफ्ट हो चुका है। अब ये पक गया अच्छे से। मटर जब अच्छे से पक जाए उसके बाद इसमें पनीर ऐड करें। ध्यान रखें फ्रेंड्स, पनीर को कभी भी रिफाइंड ऑयल में फ्राई करके ना डालें, क्योंकि ऐसे में पनीर खाने में स्वादिष्ट भी नहीं लगता है और चिंगम जैसे लगता है। इसलिए आप इस तरीके से पनीर डालें, कच्चा पनीर ही इसमें ऐड करें। अब इसे ढककर लगभग दो से तीन minute medium to high flame में पकाएं। अब इसे खोलकर चेक करते हैं। दो से तीन मिनट में पनीर अच्छे से पक जाता है। पनीर को बहुत ही ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए डिलीशियस रेस्टोरेंट स्टाइल में मटर पनीर बनकर तैयार है। अब आप इसमें हाफ टी स्पून गरम मसाला ऐड करें। इसके पहले भी मैंने स्टार्टिंग में डाल दिया था, उस समय भी डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आधा आधा करके गरम मसाला दो बार ऐड किया है इसमें मैंने। गैस का फ्लेम ऑफ करें और इसमें हरी धनिया को बारीक काट कर ऐड करें। फ्रेंड्स, एक बार मेरे स्टाइल में ज़रूर बनाकर ट्राई करें मटर पनीर, ये बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे channel Indian recipes with Seema को सब्सक्राइब करना ना भूलें।